नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Effective Study यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं धर्मेंद्र गौड़। आज हम डिस्कस करेंगे distance और displacement के बीच में क्या अंतर होता है, यानी कि हिंदी में समझें तो दूरी और विस्थापन में क्या अंतर होता है। तो दोनों सुनने में लगभग एक ही हैं और अगर हम इनकी यूनिट की बात करें तो दोनों ही की जो स्टैंडर्ड यूनिट है, एसआई यूनिट है, वो मीटर होती है, दोनों ही लेंथ के लिए हैं। लेकिन बहुत ही बारीक अंतर है इनमें जो आपको समझना है यहाँ पर। देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं दूरी की। तो दूरी क्या है? दूरी है amount of space between two places और थिंग्स विथआउट डायरेक्शन। देखिए, अब इसमें दो चीजें महत्वपूर्ण हैं, यानी कि कोई जैसे लेट सपोज हम बात कर लेते हैं पॉइंट ए से पॉइंट बी के बीच की distance हमको निकालनी है, तो distance हम बिना किसी डायरेक्शन के निकाल सकते हैं। यानी कि अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये जो कार है <clears throat> इसको अपने घर जाना है और इसके लिए दो पाथ हैं, एक है पाथ एक्स और दूसरा है पाथ वाई, ठीक है ना। दो रास्ते हैं एक्स और वाई। तो अगर लेट सपोज जो कार है वो ए से बी एक्स पाथ से जाती है तो वो 10 किलोमीटर की distance कवर करती है, और अगर वो वाई पाथ से, वाई रास्ते से होकर जाती है तो वो 15 किलोमीटर की distance कवर करती है। अब यहाँ पर 10 भी distance है और 15 भी distance है, क्योंकि यहाँ पर क्लियर मेंशन है कि जो दूरी है वो हम बिना किसी डायरेक्शन के मेजर कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर दोनों ही पाथ की डायरेक्शन डिफरेंट थी। जैसे अगर हम बात करें ए टू बी तो ये स्ट्रेट लाइन है, एक सीधी रेखा है, और स्ट्रेट लाइन में डायरेक्शन जो है वो कांस्टेंट रहती है, सेम रहती है। तो यहाँ पर डायरेक्शन चेंज नहीं हुई है। लेकिन जो वाई पाथ है वहां पर डायरेक्शन जो है वो चेंज होती रही है, क्योंकि वो एक कर्व्ड पाथ है, तो डायरेक्शन जो है वो लगातार चेंज हो रही है। तो यहाँ पर डायरेक्शन मायने नहीं रखती है दूरी के लिए। तो ऐसे में ए से बी की distance एक्स रास्ते से 10 किलोमीटर है और वाई रास्ते से 15 किलोमीटर है। हम ये नहीं कह सकते कि दोनों के बीच की दूरी एक्चुअल में क्या है, वो रास्ते पर डिपेंड करती है, आप किस रास्ते से होकर आ रहे हैं, ठीक है ना। तो वो डायरेक्शन पर डिपेंड नहीं करती है, क्योंकि डायरेक्शन पर दिशा पर निर्भर नहीं करती है, इसलिए ये अदिश राशि है, या कह सकते हैं हम ये scaler quantity है, ठीक है ना। तो ये तो बात हो गई दोस्तों distance की। अब हम displacement को समझते हैं। तो displacement यानी कि विस्थापन एक vector quantity है, यानी कि डायरेक्शन पर डिपेंड करती है। और डायरेक्शन पर डिपेंड क्यों करती है? क्योंकि ये क्या है, एक शॉर्टेस्ट distance है किसी भी दो पॉइंट की। लेट सपोज पॉइंट ए और पॉइंट बी। हम पिछली तरह अगर हम समझें तो ए से बी ये जो कार जा रही है वो 10 किलोमीटर distance कवर कर रही है एक्स पाथ पर, लेकिन एक स्ट्रेट लाइन में जा रही है, तो यहां पर डायरेक्शन क्या है, निश्चित है, ठीक है ना, एक कांस्टेंट है। तो हम वही कह रहे हैं एक निश्चित दिशा में। अब शॉर्टेस्ट distance यानी कि मिनिमम दूरी क्या हो सकती है किसी भी दो पॉइंट के बीच की, तो किन्हीं भी दो पॉइंट के बीच की मिनिमम दूरी हो सकती है एक स्ट्रेट लाइन, एक सीधी रेखा।
ठीक है ना। तो वही शॉर्टेस्ट distance, वही सीधी रेखा जो है वो displacement और विस्थापन कहलाती है। कार वाई पाथ पर होकर जा रही है, 15 किलोमीटर दूरी चल रही है, लेकिन यहाँ पर डायरेक्शन लगातार बदल रही है, तो ये यहाँ पर distance हो सकती है 15 किलोमीटर, लेकिन displacement नहीं हो सकती, यानी कि 15 दूरी हो सकती है लेकिन विस्थापन नहीं हो सकता। विस्थापन या displacement की हम बात करें, ठीक है ना, तो वो क्या होगा, वो केवल 10 किलोमीटर होगा यहाँ पर, यानी कि किन्हीं भी दो पॉइंट के बीच की मिनिमम दूरी। चलिए अब इसको हम एक चार्ट से समझते हैं। इसमें एक्स पाथ है और वाई पाथ है ना, दो रास्ते हैं, तो दोनों ही रास्तों में दूरी हम देखें अलग-अलग। अगर एक्स रास्ते से जा रहा है तो distance यानी कि दूरी क्या होगी, एक्स रास्ते से वो 10 किलोमीटर दूरी तय किया, लेकिन वाई रास्ते से 15 किलोमीटर दूरी किया, यानी कि दूरी और distance के लिए डायरेक्शन मायने नहीं रखती, ठीक है ना। लेकिन विस्थापन की अगर हम बात करें तो ए से बी के बीच की बात हो रही है दोस्तों, है ना, तो ए से बीच की दूरी का बीच की विस्थापन क्या होगा, एक्स रास्ते से जाएगा तो विस्थापन 10 किलोमीटर, और वाई रास्ते से जाएगा तब भी विस्थापन 10 किलोमीटर। अच्छा, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि विस्थापन तो हमेशा ही मिनिमम दूरी होती है। आप चाहे वाई रास्ते से होकर आए हो, आपने 15 किलोमीटर दूरी तय की है, लेकिन ए और बी के बीच की मिनिमम दूरी तो 10 ही है ना, इसीलिए विस्थापन displacement हमेशा इसके लिए, इस एग्जाम्पल के लिए 10 ही रहेगा। ओके, तो मुझे लगता है क्लियर होगा कि जो शॉर्टेस्ट distance होती है, जो मिनिमम दूरी है, वो विस्थापन है, और जबकि दो पॉइंट की कोई भी दूरी जो रास्ते पर निर्भर करती है, ठीक है ना, आप किस रास्ते से होकर आ रहे हो, तो वो उसकी दूरी हो सकती है, distance हो सकती है। क्लियर है? चलिए इसको आगे और एग्जाम्पल से हम समझेंगे तो आपको वो चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आप समझते जाइए तो आपको ये दोनों चीजें क्लियर होती जाएंगी। एक स्टेटमेंट पढ़ा जाता है हमेशा, और क्लास में पढ़ा जाता है कॉम्पिटिटिव लेवल पे, कि distance can only have positive value, यानी कि जो दूरी होती है वो केवल धनात्मक हो सकती है, पॉजिटिव हो सकती है, जबकि displacement can be positive, negative और जीरो, ठीक है ना, यानी कि वो पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है और जीरो भी हो सकती है displacement यानी कि विस्थापन, लेकिन दूरी distance केवल पॉजिटिव होगी। अच्छा, इसको एग्जांपल से समझते हैं, यहाँ तीन केस समझेंगे हम। पहला केस कि मान के चलिए ए पॉइंट से, है ना, आप चले या कोई गा-, गाड़ी चली और वो 5 किलोमीटर इस डायरेक्शन में गई, डायरेक्शन चेंज कर दिया, 5 किलोमीटर वो दूसरी डायरेक्शन में गई और ऐसे करके वो पॉइंट बी पर पहुंची, ठीक है ना। तो 5 और 5 10 चल लिए, तो टोटल दूरी कितना चले, 10 किलोमीटर चले, ओके। लेकिन विस्थापन क्या है, तो विस्थापन ए और बी के बीच का शॉर्टेस्ट distance, यानी कि एक निश्चित दिशा में, लेट सपोज ये अगर हमने मेजर किया तो 7 निकल के आया, तो 7 किलोमीटर यहां पर क्या हो गया, Displacement हो गया, विस्थापन हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोनों ही कैसे हैं, दूरी भी पॉजिटिव है और Displacement भी पॉजिटिव है, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो both can be positive. Okay, case two समझते हैं हम। केस टू में क्या है, लेट सपोज आप ए पॉइंट से आप पाँच किलोमीटर इस डायरेक्शन में गए, फिर दूसरी डायरेक्शन में आप पाँच किलोमीटर गए, फिर अगेन पाँच, है ना, और फिर पाँच किलोमीटर आप इस डायरेक्शन में गए। ओके, तो यहाँ आपका ए पॉइंट और बी पॉइंट, यानी कि आप जहाँ से चले वापस वहीं आ गए, तो आपका इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट दोनों क्या है, सेम है। तो आपकी अगर Distance की हम बात करें तो पाँच, पाँच दस, पाँच पंद्रह, पाँच बीस, टोटल आप ट्वेंटी किलोमीटर चले। ओके, तो ये पॉजिटिव ही रहेगा, कुल पच-, बीस किलोमीटर आप चले। लेकिन अगर आप ए पॉइंट से चले और वापस उसी पॉइंट पर आ गए, यानी कि ए और बी दोनों सेम पॉइंट हैं, इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट सेम है, तो आप, अ, Displacement तो आपका जीरो हुआ, यानी कि आप जिस पॉइंट पे थे वापस उसी पॉइंट पर आ गए, तो आपका, अ, Displacement विस्थापन क्या है, जीरो। तो यहाँ पर जीरो किलोमीटर, इवन यहाँ हम कह सकते हैं जीरो क्या है, क्या है, विस्थापन है, Displacement है। चलिए अब थर्ड केस की बात करते हैं। तीसरे केस में लेट सपोज पॉइंट ए से इस डायरेक्शन में, ठीक है ना, इस डायरेक्शन में चले तीन किलोमीटर, या मान के चलते हैं यहाँ पर इस डायरेक्शन में हम, अ, दो किलोमीटर चले, ठीक है, और यहाँ आ गए हम इस पॉइंट पर, लेट सपोज पॉइंट बी, ठीक है। अब पॉइंट बी से हम वापस इस डायरेक्शन में चले कितना, तीन किलोमीटर, यानी कि यहाँ से बी से लेके और लेट सपोज ये पॉइंट हो गया सी, तो बी से सी पर हम चले कुल कितना, तीन किलोमीटर, ठीक है ना ये। तो अब इस केस में दूरी कितनी चले, तो ए पॉइंट से पहले दो चले, फिर वापस बी से लौटे हम अपोजिट डायरेक्शन में सी की तरफ, और फिर तीन चले, तो पहले दो चले फिर तीन चले, तो टोटल तो हम पाँच किलोमीटर चल लिए ना, ठीक है ना। तो ये पॉजिटिव ही रहेगा Distance तो। लेकिन अगर हम Displacement की बात करें तो हमारी पहले डायरेक्शन क्या थी, ये थी, है ना, लेट सपोज ये डायरेक्शन हमारी पॉजिटिव थी, इसी डायरेक्शन में हमको जाना था। फिर हम अपोजिट डायरेक्शन में आए, तो अपोजिट को हम कैसे डिनोट करेंगे, माइनस से, ठीक है ना। अपोजिट डायरेक्शन में हम तीन किलोमीटर चले, तो two minus three minus one kilometre आपका फाइनल Displacement हुआ, यानी कि विस्थापन यहाँ पर नेगेटिव निकल कर आया, ठीक है ना। तो Displacement can only have positive value. देखिए हमेशा, sorry distance not displacement, distance यानी कि दूरी हमेशा पॉजिटिव होगी। तो देखिए इधर तीनों ही केस में दूरी पॉजिटिव आई है, और जबकि Displacement यानी कि विस्थापन कैन बी पॉजिटिव, जीरो और निगेटिव, तीनों ही हो सकती हैं। तो होप सो आपको काफी बेसिक चीजें यहाँ पर समझ में आई होंगी और उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही और भी वीडियोस के लिए हमारे Effective Study यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, साथियों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Thanks to watch, good bye, जय हिंद, जय भारत।